तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं marques brownlee के बारे में। तो गाइस क्या एक YouTuber के वीडियो की वजह से पूरा company डिस्ट्रॉय हो गया? वेल गाइस आप popular tech channel Marques Brownlee MKBHD के बारे में तो जानते ही होंगे। उनके एक review वीडियो को लेकर बहुत बड़ा CONTROVERSY चल रहा है। तो चलिए इसके बारे में मैं आप लोगों को डिटेल्ड वे में बताता हूँ। बेसिकली दो दिन पहले वो अपने चैनल में एक वीडियो अपलोड किए थे, it was a tech review and इसका टाइटल वो लिखे थे the worst product I have ever reviewed for now. इसमें बेसिकली एक ह्यूमेन नाम का company है, उसका एआई पिन को वो review कर रहे थे। ऑफ कोर्स टाइटल से आप लोगों को समझ आ गया होगा उनको ये सेवन हंड्रेड डॉलर्स वाला प्रोडक्ट बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। एंड वहां से आप ये छोटा सा क्लिप देख लो, आप लोगों को फिर समझ आ जाएगा।
Look and tell me what this is. Or I'll just do this, I guess. Ah. It's a Cybertruck.
The photo is of a Cybertruck, an electric pickup truck produced by Tesla.
Yep.
अब आपको लग रहा होगा ये तो बहुत नॉर्मल चीज है, उनको प्रोडक्ट पसंद नहीं आया, उन्होंने review किया, तो इसमें CONTROVERSY का क्या बात है। वेल, कुछ लोग ये ओपिनियन शेयर करने लगे कि MKBHD बहुत बड़े YouTuber है और उनका बहुत ज्यादा बड़ा रीच है, तो उनको ऐसे वीडियोस नहीं बनाना चाहिए जिसके वजह से पूरा company किल हो जाता है। लोग बोलने लगे कि ये बहुत गलत चीज है and it is almost unethical. इतना बड़ा रीच के साथ आपको एक बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मिलता है। और ये चीज और भी ज्यादा एस्केलेट हो गया क्योंकि एक महीना पहले MKBHD के साथ एक बहुत ही भयंकर सीन हुआ था। बेसिकली उन्होंने कार company के कार को review करके वीडियो अपलोड किया था, कुछ fisker नाम का company था एंड आफ्टर that review उसका स्टॉक प्राइस पूरा गिरने लगा एंड आफ्टर फ्यू डेज ये रिपोर्ट्स आने लगे कि वो company जो है वो बैंक्रप्सी के लिए फाइल करने वाले हैं। तो लोग बोलने लगे कि भाई इनके एक review से पूरा company डिस्ट्रॉय हो जा रहा है, तो इनको ध्यान से करना चाहिए यार ये सब। बट फाइनली इन सारे चीजों को जवाब देते हुए marques brownlee अपने चैनल में एक वीडियो अपलोड किए, do bad reviews kill companies. And इस वीडियो में बेसिकली उन्होंने कहा कि he is an honest reviewer, उनका काम है ऑनेस्ट review पोस्ट करना एंड वो वही कर रहे हैं, ना वो किसी से पैसा लेते हैं, बस अपना ऑनेस्ट ओपिनियन शेयर करते हैं। एंड फिर उन्होंने एक और पॉइंट रेज किया कि बैड review की वजह से company डिस्ट्रॉय होता है या फिर बैड प्रोडक्ट, क्योंकि बैड रिव्यूज तो बहुत सारे लोग बनाते हैं, जस्ट because कि इनका रीच ज्यादा है तो क्या इन्हें अपना ओपिनियन नहीं शेयर करना चाहिए even if the product is bad. And यार लोग उनसे अग्री कर रहे हैं एंड इस वीडियो का टॉप कमेंट यही है, bad products kill company. Companies जो खराब प्रोडक्ट्स निकालते हैं उसके वजह से ही उनका घाटा होता है, ना कि बैड रिव्यूज के वजह से। क्योंकि at the end of the day अगर आपका प्रोडक्ट अच्छा होगा तो वो अच्छा बिकेगा, चाहे जितना भी बैड रिव्यूज बन जाए। बाकी इसके रिगार्डिंग आपका क्या ओपिनियन है मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं T Series versus MrBeast के बारे में। तो t series सारे इंडियन से सपोर्ट मांग रहे हैं for the MrBeast battle. जी हाँ गाइस, आप लोगों को पता हो कि इन दोनों का सब्सक्राइबर वॉर अब चालू हो गया है, बहुत ही क्लोज आ गए MrBeast अब t series के। तो इसी के रिगार्डिंग इनडायरेक्टली t series अपने चैनल में कल एक वीडियो अपलोड किए जिसका थंबनेल आप रीड कर सकते हो, let's unite and create history. इस वीडियो के स्टार्टिंग में उनके फाउंडर गुलशन कुमार का उन्होंने कोट लिखा था कि I want to put India and my people top of the international platform. And video में भी वैसे ही कोट्स वगैरह भरे थे कि हम लोग को सब एक साथ आ जाना चाहिए ताकि हम लोग हिस्ट्री क्रिएट कर पाए, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बट कहीं ना कहीं लोग इस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। कुछ ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं, अच्छा तो जब सब्सक्राइबर वॉर स्टार्ट हुआ तब आप सबसे हेल्प मांग रहे हो, but when other YouTubers use your song तो आप उनको कॉपीराइट क्लेम कर देते हो। Good job T series. फिर एक और पर्सन ने बहुत अच्छा कमेंट लिखा, we are proud as Indians, it doesn't mean कि हम लोग को आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। एंड ये जो कंट्री एंड नेशनलिज्म वाला कार्ड प्ले कर रहे हैं ये कहीं ना कहीं बैकफायर कर गया, क्योंकि इस वीडियो में एज ऑफ now 3000 likes है एंड 8.5 थाउजेंड डिसलाइक्स है। तो या गाइस, आप किसको सपोर्ट कर रहे हो, MrBeast जो कि एक इंडिविजुअल यूट्यूबर है जो कि लिटरली जीरो से स्टार्ट किए फ्रॉम स्क्रैच, या फिर एक मल्टीनेशनल company t series जो कि सब यूट्यूबर्स को कॉपीराइट क्लेम मारते रहते हैं हर दो तीन सेकंड सॉन्ग्स क्लिप्स के लिए, एंड वो एक इंडियन company है, उनको तभी याद आता है जब एक सब्सक्राइबर वॉर स्टार्ट होता है। आप मेरे को अपना ओपिनियन जरूर कमेंट्स में बताना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं UK07 rider versus Maxtern के बारे में। तो क्या maxtern uk07 rider को बॉक्सिंग मैच के लिए चैलेंज कर रहे हैं? वेल गाइस, लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को दिखाया था कि कैसे uk07 rider open challenge दिए to all the YouTubers for a boxing match. Well after that challenge video maxtern अपने इंस्टाग्राम में ये रील अपलोड किए।
भाई यूके राइडर बुलावा को चैलेंज कर रहा है, पहले मुझसे भिड़ ले।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही सीरियस इशू के बारे में। तो गाइस, कल Mumbiker Nikhil अपने चैनल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किए है, जहां पर उन्होंने दिखाया कि जो ड्रोन company है डीजेआई, वो हमारे इंडियन रीजन अरुणाचल प्रदेश को चाइना में दिखा रहा था। This is very serious, आप खुद उनके वीडियो से वाला क्लिप देख लो।
मुझे बताओ अरुणाचल प्रदेश किधर है? अरुणाचल प्रदेश इंडिया में है, राइट? अभी मैं अरुणाचल प्रदेश में आया, क्लिक करता हूँ, अभी देखना क्या आएगा, ठीक है? क्या आया? C A A registration and apply for approval. India का नहीं आया। Before fly in China, Arunachal Pradesh में क्लिक किया and it says before fly in China. और आप देख सकते हो ये बॉर्डर भी है अरुणाचल प्रदेश एंड असम। एकदम इस पर क्लिक करता हूँ, बॉर्डर के जिस बाजू में क्या आता है? Before flying in China. DJI ने अरुणाचल प्रदेश को चाइना का टेरिटरी घोषित किया।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले fukra insaan एंड rajat dalal के बारे में। तो fukra insaan एंड rajat dalal का एक कोलैब आने वाला है। यहाँ गाइस, आज fukra insaan अपने इंस्टाग्राम में ये स्टोरी अपलोड की है जिसमें उन्होंने इमोजीज डाले थे पांडा एंड एक गोरिल्ला के, एंड नीचे उन्होंने लिखा new YouTube video is gonna be super crazy. And इसको रीशेयर करते हुए rajat dalal अपने स्टोरी में लिखे 18 पे 50 की सोचो। तो यहाँ गाइस, रिसेंटली इनका समय रैना चैनल में एक चेस मैच हुआ था एंड अब एक कोलैब वीडियो आने का पोटेंशियल है। Let's see ये कैसा होता है। बाकी टॉकिंग अबाउट कोलैब्स, तो Lakshay Chaudhary मिले वायरल वड़ा पाव गर्ल से आफ्टर his roast video. जहां गाइस कुछ टाइम पहले वो viral vada pav girl and Dolly चाय वाला के ऊपर एक रोस्ट वीडियो अपलोड किए थे एंड आफ्टर that कल वो अपने इंस्टाग्राम में ये स्टोरी अपलोड करके दिखाया कि वो वायरल वड़ा पाव गर्ल से मिलने गए थे एंड नीचे उन्होंने लिखा दोस्ती करके फ्री वड़ा पाव लेके आया हूं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले elvish yadav के बारे में। तो क्या elvish yadav ये 3 करोड़ की गाड़ी को खरीद लिए? वेल गाइस, हुआ क्या कि वो अपने इंस्टाग्राम में एक स्टोरी अपलोड किए थे of a G wagon and फिर कुछ ऐसे रिपोर्ट्स आने लगे कि वो ये 3 करोड़ के जी वैगन को खरीद लिए। वेल इन रूमर्स को एड्रेस करते हुए elvish yadav अपने व्लॉग में ये बोले।
मैंने गाड़ी इसमें डोल रहा हूँ, news फैल गई, elvish yadav ने गाड़ी ले ली नहीं, और कह रहे तीन करोड़ रुपए के लिए। इतने की तो है भी ना ही जितने की बता रहे हो तुम, और मैंने ली भी ना भाई। फ्यूजन कार्स वाले भैया ने मेरे को भेजी है चलाने के लिए, देखने के लिए कि कैसी है गाड़ी भैया, चला रख सकते हो इसको, खरीद सकते हो, इसलिए उन्होंने भेजा है। वैसे नहीं मैंने खरीदी नहीं है भैया, इस news को मत चलाओ यार गाइस प्लीज।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं salman khan के बारे में। तो salman khan के घर के शूटर्स को अरेस्ट कर लिया गया है। जहां गाइस दो लोग जो उनके घर के बाहर फायरिंग किए थे उनको पकड़ लिया गया है। एंड महाराष्ट्र के सीएम की तरफ से भी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट आया। उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान बोला कि हमने salman khan को अश्योर किया था कि गवर्नमेंट आपके साथ है एंड पुलिस अथॉरिटीज आपका पूरा हेल्प करेंगे। इमीडिएटली एक्शन लिया गया एंड वो दोनों शूटर्स को पकड़ लिया गया। ये महाराष्ट्र है, यहाँ पर गैंग्स, अंडरवर्ल्ड ये सब कुछ नहीं चलता है एंड जो भी ये बिश्नोई विश्नोई है उनका भी यहाँ पर कुछ नहीं चलेगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं आईपीएल के एक और हिस्टोरिक मैच के बारे में। जहां गाइस कल एक और ब्लॉकबस्टर केकेआर वर्सेस राजस्थान का मैच था जो कि बिल्कुल ही नेल बाइटिंग फिनिश हुआ। राजस्थान इसको जस्ट टू विकेट से जीते एकदम फाइनल बॉल में। केकेआर ने भाई 224 का टारगेट दिया था जिसको सक्सेसफुली राजस्थान चेस कर लिए and it has become the highest IPL chase ever. इससे बड़ा कोई चेस कभी किया ही नहीं है। और भाई इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले किया बैट्समैन जॉस बटलर, जिन्होंने फिर से एक और सेंचुरी मार दिया। इस टूर्नामेंट का ये सेकंड सेंचुरी मार दिए एंड ओवरऑल आईपीएल हिस्ट्री में मोस्ट नंबर ऑफ सेंचुरीज के लिस्ट में वो नंबर टू स्पॉट को क्लेम कर लिए हैं। नंबर वन में Virat Kohli और अब ये नंबर टू में आ गए। इनका इनिंग्स इतना बढ़िया था कि कोलकाता के को ओनर शाहरुख खान भी उनको आफ्टर the match आकर अप्रिशिएट किए थे, उनको हग किए थे। बट एक प्लेयर को भी बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है, वो है सुनील नारायण को। वो विद the bat century बनाए एंड विद the ball वो टू विकेट्स लिए और एक कैच भी पकड़े। भाई एक प्लेयर और कितना कुछ कर सकता है यार। This clearly proves कि भाई cricket is a team game, चाहे आप अकेले जितना भी अच्छा खेल लो पूरे टीम को परफॉर्म करना पड़ता है यार। एंड यार टीम परफॉर्मेंस से याद आया, rcb का इस साल कितना खराब परफॉर्मेंस रहा है आप लोगों को पता ही होगा, वो बॉटम ऑफ द टेबल में चल रहे हैं। तो इसके regarding legendary tennis player Mahesh Bhupathi एक रिकमेंडेशन दिए कि rcb टीम को सेल कर देना चाहिए। उन्होंने ट्वीट करके बोला, for the sake of the sport, IPL and the fans and even the players, I think BCCI को एनफोर्स करना चाहिए the sale of RCB to a new owner, जो कि ये फ्रेंचाइजी को डिफरेंट वे में बिल्ड करेंगे जैसे कि अदर टीम्स को बिल्ड किया गया है। Hashtag tragic. आपको ये रिकमेंडेशन कैसा लगा? क्या rcb को डिफरेंट ओनर को सेल कर देना चाहिए? मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। बाकी rcb के खराब परफॉर्मेंस के पीछे एक प्लेयर का भी हाथ है, वो है ग्लेन मैक्सवेल। वो ये सीजन में बिल्कुल भी नहीं चले एंड इसीलिए वो खुद को ही टीम से ड्रॉप कर लिए। जी हाँ, generally coaches and selectors drop करते हैं, इस बार ये खुद को ही ड्रॉप कर लिए। उन्होंने रिसेंटली रिवील करके बताया कि मैं कैप्टन एंड कोचेस के पास गया after the last game and I said कि इट इज प्रोबेबली टाइम कि हम लोगों को किसी और को ट्राई करना चाहिए। मैं विद the bat बिल्कुल भी कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा हूं एंड इसीलिए अब किसी और प्लेयर को मौका मिलना चाहिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं विकास दिव्या कीर्ति के बारे में। तो गाइस आप विकास दिव्या कीर्ति को जानते होंगे, बहुत ही पॉपुलर टीचर है ये एंड ये हिट फिल्म ट्वेल्थ फेल में भी एक पार्ट प्ले किए थे, इनका एक रोल था एज एन एक्टर। रिसेंटली एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने एनिमल मूवी को स्लैम किया। उन्होंने एनिमल मूवी को एक बदतमीज फिल्म बुलाया एंड he said कि एनिमल जैसे मूवीज हमारे सोसाइटी को दस साल पीछे ले जाते हैं, ऐसे फिल्म्स बिल्कुल भी नहीं बनने चाहिए।
अपने पैसे तो कमा लिए, but there should be some social value, या फिर लोग सिर्फ आजकल पैसे के लिए काम करते हैं। बट या while we on this topic, तो चलिए हम लोग यूपीएससी 2023 टॉपर के स्टोरी के बारे में बात कर लेते हैं। जी हाँ गाइस, यूपीएससी 2023 का रिजल्ट्स आ गया एंड आप टॉप 10 रैंक लोगों का नाम देख सकते हो। ऑल इंडिया रैंक 1 क्लेम किए आदित्य श्रीवास्तव, और इन्होंने अपना स्टोरी बताया कि वो आईआईटी कानपुर से ग्रेजुएट है एंड उनको एक जॉब भी लगा था 2.5 लाख रुपीस पर मंथ का, बट वो उसको क्विट करके यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम के पीछे लग गए and he wants to uplift the system. बाकी लास्ट ईयर इनका रैंक था 236 एंड इस बार वो रैंक 1 में आ गए। क्या बढ़िया इंप्रूवमेंट हुआ उनका। अब सक्सेस स्टोरी तो आपने सुन लिया, चलिए अब एक यूपीएससी एस्पिरेंट के वायरल स्ट्रगल स्टोरी के बारे में सुन लेते हैं। ये वाला ट्वीट बहुत ज्यादा वायरल जा रहा है बाय कुणाल, जिन्होंने पोस्ट करके बताया कि वो 12 अटेम्प्ट्स दिए हैं, 7 बार मेंस गए हैं, 5 इंटरव्यूज भी क्रैक किए हैं, बट उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। He said शायद जिंदगी का दूसरा नाम ही संघर्ष है। बट यार बहुत सारे आईएएस एंड आईपीएस ऑफिसर्स उनको अप्रिशिएट कर रहे हैं, जैसे कि जितिन यादव लिखे, if perseverance had a face, more power to you Kunal. फिर दिव्यांशु निगम भी कहे no words, and IPS officer Bhisham Singh भी कहे hard work never goes to waste, you will achieve bigger than this, studying for UPSC और any other exam और even general readings can never be waste of time. तो चलिए आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं डीप फेक्स के बारे में। तो यूके डीप फेक्स बनाने को इलीगल कर रहे हैं। जी हाँ गाइस, यूके गवर्नमेंट की तरफ से ये अनाउंसमेंट आया कि अगर कोई भी sexually explicit deep fake images बनाता है उनके अगेंस्ट स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा, फाइन्स एंड इवन जेल भी हो सकता है वो पर्सन को। टॉकिंग अबाउट फाइन्स, तो आप ये स्टोरी सुनकर शॉक हो जाओगे। तो गाइस बेंगलुरु से एक वुमेन का ये स्टोरी है जो कि स्कूटी चलाती है। उनके स्कूटी के थ्रू इतने सारे ट्रैफिक वायलेशंस हुए कि वो ओ करती है 1.36 लाख ऑफ फाइन्स। बताया जा रहा है कि वो 270 बार वायलेट की ट्रैफिक रूल्स को, और ये जो फाइन का कॉस्ट है वो डबल है उनके स्कूटी से। तो या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो first of all Ujjwal Sharma complete कर चुके हैं 100 के सब्सक्राइबर्स, then हे सोयल ने भी कंप्लीट कर चुके हैं 100 के सब्सक्राइबर्स, then Prince Namdev ने कंप्लीट कर चुके हैं 1 million subscribers, then not your type ने कंप्लीट कर चुके हैं 5 million subscribers, and finally Elvish Yadav vlogs ने कंप्लीट कर चुके हैं 8 million subscribers. So many many congratulations to all of them. Fun fact guys, Ujjwal Sharma मेरा पर्सनल लाइफ का फ्रेंड है। हम लोग यूट्यूब एक साथ स्टार्ट किए थे लिटरली क्लास 10 में, और ये देखकर तो मेरे को बहुत अच्छा लगा कि मेरा एक बचपन का दोस्त आज अचीवमेंट लिस्ट में आया है। बट यार now let's talk about some international stories. First of all हम लोग बात करने वाले यूट्यूबर ड्रिफ्ट गेम्स के बारे में। तो गाइस ये एक पॉपुलर यूट्यूबर है जो कि अपने चैनल में कार्स एंड ऑटोमोबाइल्स के अराउंड वीडियोस बनाते हैं। रिसेंटली उन्होंने एक शॉकिंग वीडियो रिलीज करके बताया कि उनका गैराज जिसमें सारा कार्स था वो पूरा जल गया एंड उनका पूरा नुकसान हो गया। इस फायर में no one was hurt, but आप पूरा कार्स का लिस्ट देख लो यार, from Lamborghini Gallardo to Toyota Supra, Chevrolet, BMW and बहुत सारे कार्स का नुकसान हो गया। एंड इसके बारे में वो पोस्ट करके भी लिखे कि 2 घंटा ये फायर चला, but it destroyed my 10 years of hard work. I hope उनका इंश्योरेंस होगा, हार्ड वर्क तो वापस नहीं आ सकता है, बट एटलीस्ट फाइनेंशियली पैसा उनके पास रिटर्न आ जाए। तो चलिए फाइनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले एक स्ट्रीमर के बारे में जिन्होंने 1 मिलियन डॉलर्स प्लस रेज किया फॉर अ चैरिटी। जहां गाइस बेसिकली एक स्ट्रीमर है सी डॉग वी है, वो साइकिल चलाते चलाते एक चैरिटी स्ट्रीम किए थे जहां पर वो जापान के 620 माइल्स को कवर किए And this lasted for two weeks. भाई दो हफ्ता उन्होंने स्ट्रीम किया, बट ये चीज बहुत ही हाईली सक्सेसफुल रहा क्योंकि ये उनके साइक्लोथॉन का थर्ड एडिशन था। फर्स्ट एडिशन से वो three hundred thousand dollars and second edition से वो five hundred and fifty thousand dollars raise किए थे एंड थर्ड वाले से तो वो one million dollars plus raise कर लिए। So huge congratulations to him. So या तो चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। न्यूज सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स में मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। तो ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.